Aaj ke video mein hum aapko step by step batayenge ki kaise aap apne Gmail mein aaye hue message ko parmanently hamesha ke liye delete kar sakte hain. To chaliye friends, video ko start karte hain. Video ko ant tak dekhiyega, sab kuch aap aasani se samajh jayenge. To video acchi lage to ek like kar dijiyega. Channel पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स चलिए मैं यहाँ से अपने Gmail से बैक हो जाता हूँ और आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं यहाँ से क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सर्च करना है Gmail. Gmail लिख के सर्च करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में जो वेबसाइट दिख रहा है आपको इसे यहाँ से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स आप video को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा, तभी आप मैसेज को parmanently delete कर पाएंगे, नहीं तो अधूरा रह जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जितने भी मैसेज दिख रहा है, देखिए फ्रेंड्स आपको मैं डेस्कटॉप साइट में डेस्कटॉप साइट पे भी जा कर के मैं दिखा सकता हूँ, लेकिन जो ये लेटर है बिल्कुल छोटा-छोटा हो जाएगा तो आपको क्लियरली दिखेगा नहीं, इसीलिए मैं आपको इसी में रहने देता हूँ मोबाइल में। देखिए आपको मैं तो ये सारे मैसेज को यहाँ से डिलीट करूँगा नहीं, तो इसके लिए यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद जितना भी सोशल मैसेज होगा वो मैं आपको डिलीट करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे सोशल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सोशल वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका जितना भी यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक जो भी आपका मैसेज आता होगा Gmail पे, वो मैसेज आपका यहाँ पे आ जाएगा और ये सारे मैसेज मैं आपको parmanently delete करके दिखाऊंगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये कुछ ही मैसेज है, तो ये सबको मैं फटाफट यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये टोटल इतना ही मैसेज है सोशल वाला, तो मैं इसे यहाँ से parmanently delete कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद ये चार मैसेज और रह गया, इसे भी यहाँ से परमानेंट डिलीट कर दिया। फ्रेंड देखिए अभी जो है मेरा सोशल मैसेज एक भी नहीं है, मैं आपको दोबारा से क्लिक करके दिखा देता हूँ। लेकिन फ्रेंड्स ये अभी मैसेज parmanently delete नहीं हुआ है, यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, लेकिन ये अभी मैसेज कहाँ पे है तो चलिए हम आपको बताते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा ये बिन का। तो देखिए ये बिन वाले ऑप्शन को आपको यहाँ से क्लिक करना है। बिन वाले ऑप्शन को क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स जो भी मैसेज मैंने यहाँ पे जो सोशल वाला यूट्यूब का मैसेज जो डिलीट किया था, ये सारे मैसेज यहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ से आप उसको दोबारा से रिकवर कर सकते हैं। तो चाहे तो आप यहाँ से रिकवर कर सकते हैं और यहाँ से डिलीट करने के बाद ही वो मैसेज आपका parmanently delete होता है। तो चलिए मैं इसे यहाँ से आपको parmanently delete करने के लिए ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे लिखा आएगा, देखिए यहाँ पे नीचे में लिखा हुआ है डिलीट फॉर एवर।
मतलब हमेशा के लिए। तो देखिए मैं आपको यहाँ से एक क्लिक में डिलीट करके दिखा देता हूँ। इसके बाद जो ये बॉक्स है एक भी मैसेज नहीं रहेगा और ये दोबारा से रिकवर भी नहीं होगा। इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने Gmail में आए हुए मैसेज को parmanently delete कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे डिलीट फॉर एवर का ऑप्शन है, मैं इसे यहाँ से फॉर एवर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इस फॉर एवर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स ये जो मैसेज है parmanently यहाँ से डिलीट हो जाएगा। एक मैसेज और बचा है, इसे भी मैं यहाँ से डिलीट फॉर एवर कर देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स अभी मेरे मोबाइल में कोई भी मैसेज नहीं है, दोबारा से मैं इसे रिफ़्रेश कर देता हूँ और रिफ़्रेश करने के बाद ये सारा मैसेज मेरे Gmail से parmanently delete हो चुका है। अब मैं दोबारा से आपको सोशल में चल के दिखाता हूँ, कोई भी मैसेज यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। और मैं आपको दोबारा से बिन में भी चल के दिखाता हूँ, तो यहाँ पे भी आपको कोई भी मैसेज नहीं दिखेगा। इस तरह से फ्रेंड्स आप चाहे तो अपने सारे ईमेल मैसेज को डिलीट कर सकते हैं, या चाहे तो आप जो भी मैसेज को रखना चाहते हैं, किसे डिलीट करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे कैटेगरीज वाइज प्रमोशन वाला मैसेज सेंड और जो भी मैसेज आप इसको कैटेगरी वाइज भी डिलीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद है यह video आपको पसंद आया होगा और आप आसानी से समझ गए होंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से Gmail में आए हुए मैसेज को parmanently delete कर सकते हैं। तो video अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।